हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम क्लास फोर्थ के सब्जेक्ट इंग्लिश के लेसन nasruddin's aim की वर्कशीट नंबर थ्री को सॉल्व करेंगे। तो शुरू करते हैं। फर्स्ट है activity. Activity from page number forty nine of text book. ये जो एक्टिविटी है वो आपकी टेक्स्ट बुक के पेज नंबर फोर्टी नाइन से ली गई है। क्वेश्चन है डिस्क्राइब ऑरली। आपको यहाँ पर ऑरली यानी कि बोलकर बताना है what do you think is happening in the given picture sequence, कि इस पिक्चर में जो है क्या हो रहा है या आपको क्या लगता है, तो आप जो है ये ऑरली बताएंगे। तो यहाँ देखेंगे ये तीन पिक्चर दी गई हैं। तो फर्स्ट पिक्चर में क्या है, जो यहाँ पर एक ओल्ड वुमेन है जो कि स्टेयर्स पर चढ़ रही हैं। सेकंड पिक्चर में है कि वो स्टेयर से गिर गई हैं। और थर्ड पिक्चर में क्या है, एक यहाँ पर बॉय है जो कि उनसे बातें कर रहा है। तो यहाँ पर क्या हुआ होगा, ये ओल्ड जो लेडी है ये इस बच्चे की दादी माँ होंगी, तो ये जो है स्टेयर्स पर चढ़ रही होंगी। जब वो स्टेयर्स पर ऊपर चढ़ रही होंगी तो क्या हुआ होगा, सेकंड पिक्चर में वो गिर गई हैं, तो वो ऊपर से नीचे गिर गई हैं, तो उनकी जो स्टिक है वो उनके हाथ से छूट गई है और वो नीचे गिर गई हैं। थर्ड पिक्चर में जो लड़का है, ये बॉय है यानी कि इनका ग्रैंडसन है, ये इनसे पूछ रहा होगा कि दादी माँ आपको चोट तो नहीं लगी है, तो आप जो है इस तरीके से बता सकते हैं। What would you have done if your grandmother slip. अब यहाँ पर ये कहा गया है कि यदि आपकी दादी माँ इस तरीके से गिर जाती तो आप क्या करते। तो यहाँ क्वेश्चन है what would you do if your grandmother slip, आप क्या करेंगे यदि आपकी दादी माँ गिर जाएं। तो आप जो भी उनके लिए करेंगे या लिखेंगे, जैसे कि यहाँ पर एक एग्जाम्पल है, I would have helped her in restoring her physical and mental balance. मैं उनके मानसिक और शारीरिक संतुलन को बनाए रखने के लिए उनकी मदद करूंगा या करूंगी। एट द सेम टाइम, और उसी समय पर, I would have created some humour by beating the floor और stairs in order to punish it for making my grandmother fall down. और मैं क्या करूंगी, जो मेरी दादी माँ हैं उन्हें नीचे गिराने के लिए जो फर्श है या फिर सीढ़ियाँ हैं उन्हें पीट कर कुछ हंसी मजाक यानी कि ह्यूमर क्रिएट करूंगी। तो इसी के साथ आपकी ये वर्कशीट कंप्लीट होती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट वर्कशीट के साथ। If you like this video please like and share, and if you are new on this channel please subscribe the channel. Thank you.